क्या आपको पता है कि पासवर्ड को हिंदी में क्या कहते हैं या फिर ये कि कई लोगों की दर्षे मोत हो जाती है तो उनकी दर्षे मोत कैसे होती है या फिर ये कि ऐसा कौन सा पक्षी है जो कभी जमीन पर पाऊं ही नहीं रखता अगर नहीं पता तो इस वीडियो में आप ऐ प्रिगलने के साथ सेकिंड के बाद वो हमारे पेट तक पहुंसता है यानि खाना पेट तक पहुंसने में साथ सेकिंड लेता है फैग नबर फॉर्टीन क्या आपको पता है कि वायरस का फुल फॉर्म क्या है तो वायरस का फुल फॉर्म है वाइटल इन्फॉर्मेशन रिसोर पेल्ग नमब 12 बस्वण के कुछ साल हमें याद नहीं रहते कि आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है तो आपको बता जूँ कि जब हम सोते होते हैं तो हमारे मस्तिश्क के अंदर यानी हमारे माइंड के अंदर लिफ़कामपस नहीं होता है ही पोकामपस वो ब्रेन का वो क्या को पता है कि जैहिंद का नारा किस ने दिया था जैहिंद का नारा सबसे पहले आबिद हसन सफरानी ने दिया था फैक्ट नंबर टैन क्या को पता है कि फेर एंड हैंसम पर एक लड़के ने मुकदमा दायर कर दिया क्योंकि वो तीन हफ्तों से लगाता और फेर एंड हैंसम इस्तमाल गर रहा था लेकिन वो गोरा नहीं हो रहा था जैसा कि एड़वर्टाइजमेंट में दिखा जाता है वो लड़का मुकदमा जीत गया और कमपनी को उशे 15 लाख रुपे जुर्माना भी देना पड़ा फैक नमबर नाइन क्या वो पता है कि एक ऐसा पक्सी है जो कभी जमीन पर पाउं ही नहीं रखता उस पक्सी का नाम है हरियल जीहां भारत में पाई जाने वाला हरियल एक ऐसा पक्सी है जो कि कभी जमीन पर पाउं नहीं रखता फैक नमबर एट है ये तो आपने सुना ही होगा कि चेतक ने 25 फीट जादा लंबे दरिया से खुद कर महराना परताप की जान बताई थी लेकिन क्या आपको पता है कि चितोर के हल्दी घाटी में चेतक की समाधी आज भी वनी हुई है जहां पर महराना परताप ने खुद से चेतक का देह संसकार किया था क्या परता है कि प्राकर्टिक गैस बिना गंद की होती है यानि जो हमारे स्लेंडर्स होते हैं उनकी जो गैस होती है वो बिना गंद की होती है यानि उनके अंदर कोई स्मेल नहीं आती स्मेल तो उनमें बाद में जान बुद कर एड़ की जाती है ताकि लीकेज का पता लग शक्रेइग नमब पुरी लाइफ में हमारी स्कीन 900 वार चेंज होती है यानि पुरी लाइफ में हमारे फिंगर प्रेंट 900 वार चेंज होते हैं 5. दिन भर में अगर हम 30 मिनट चे जाज़ा या 30 मिनट तक चलें यानि मोर्निंग वाक या इवनिंग वाक करें तो उससे हमारे डिप्रेशन का खतरा 36% तक कम हो जाता है 5. जन्म लेने के 10 मिनट के बाद बच्चे के अंदर इतना माइंड डेवलेप हो जाता है कि वो ये पता लगा सके कि आवाज किस दिशा से आ रही है 5. पुरी जिंद्गी में हमारा दिमाग लग बग 10 लाख जिबी डाटा स्टोर करता है 5. पाश्वर्ण को हिंदी में क्या कहते हैं तो पाश्वर्ण को हिंदी में कूट सब्थ कहते हैं यानि कठिं सब्ध अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन ओन नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को भी प्रेस कर दे अगर कर दिया है तो थैंक्यू वेरे माच आपने सुना ही होगा कि कई लोगों की ढर चीन मोत हो गई वो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब इंसान डरता है तो अधिक एडारिनलीन हो जाता है ओधिक एडारिनलीन होने की वज़ह आज की वीडियो में तनाही ठैंक्स फूर वाचिंग